आफ्टर अवेकनिंग ये एक lesson learn करना है हम में से कईयों को। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, कल जो मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था, उसी का ये पार्ट टू है। एक्सट्रीमिज़म के बारे में, एक्सट्रीम बिहेवियर के बारे में, extremist पीपल्स के बारे में मैंने बात करी थी, जो लोग इस जर्नी में हैं, अवेकनिंग असेंशन की जर्नी में है। और उस वीडियो में मैंने इन डिटेल बात करी है, जो कुछ भी मेरे सामने आया, जो कुछ भी मैंने ऑब्ज़र्व किया, वो सब कुछ उस वीडियो में मैंने शेयर किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो description box and comment box में उसका लिंक पिन है। ये पार्ट टू है कल के वीडियो का और इस वीडियो में मैं कवर करूँगी उन चीज़ों को जो कल रह गई थी। तो कल के वीडियो में मैंने कहा था कि बहुत से ऐसे लोग हैं हम में से जो लोग इस जर्नी में हैं, जिनके बिहेवियर में एक्सट्रीमिज़म है। वो जब किसी चीज़ में डूब जाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा इतना डूब जाते हैं उस चीज़ में कि फिर उनको उस चीज़ से निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बहुत दिन, महीने, साल वो उन्हीं चीज़ों में लगा देते हैं, उन्हीं चीज़ों को सोचते रहते हैं, बस उन्हीं चीज़ों में खोए रहते हैं और इसकी वजह से कहीं ना कहीं उनके जीवन पे बहुत एक ख़राब इफ़ेक्ट देखने को साफ-साफ मिलता है। कई लोगों की हेल्थ ख़राब हो जाती है, कई लोग सोशली बड़ा ऑकवर्ड फील करते हैं, सोशल स्किल्स नहीं होती। तो कहीं किसी एक जगह पर उनकी एनर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा लग जाती है, इतनी ज़्यादा कि दूसरी जगहों पर वो अपनी एनर्जी को इन्वेस्ट नहीं कर पाते, ना हेल्थ पे, और कई जगह उनकी इफ़ेक्ट हो जाती हैं। और इस चीज़ की समझ उन्हें बहुत देर में आती है कि कई जगह पर ज़िंदगी में कई जगह पर इफ़ेक्ट पड़ गया है, क्योंकि मेरा मन, मेरी आत्मा किसी एक ही जगह पर इन्वेस्ट हो रखी थी, मेरी एनर्जी पूरी एक ही जगह पर लगी हुई थी। तो कई बार जब बहुत कुछ बिगड़ जाता है तब इंसान को जो है समझ आता है कि ये तरीका सही नहीं था, कहीं पे तो मुझे इतनी मास्टरी है और कहीं पे जो है मैं कुछ भी नहीं हूँ, किसी चीज़ की मुझे बिल्कुल समझ नहीं है, या यहाँ पर मैंने इतना बड़ा नुकसान करा लिया अपना। तो कई बार ये नुकसान कराने के बाद व्यक्ति को जो है समझ आती है जब बहुत देर हो जाती है, और शायद कई लोगों को तो शायद समझ भी ना आता हो, नुकसान भी हो गए, बहुत कुछ हो गया, लेकिन उनको ज़िंदगी भर समझ नहीं आया कि वो एक बैलेंस होके लाइफ को नहीं जी पाए। इसी को लेके इन डिटेल बात करी थी कल के वीडियो में। अब मैं यहाँ पर अवेकनिंग असेंशन जर्नी के बारे में बात करती हूँ। मेरे पास इसी जर्नी में जो लोग हैं, इस असेंशन के प्रोसेस में जो लोग हैं, लेसन लर्निंग की जर्नी चल रही है जिनकी, जिनको जगाया गया है कि अपने अंदर की गड़बड़ों को ठीक करो, जो भी गलत है उसे रिलीज़ करो, अपने विचारों में जो बदलाव ज़रूरी है उन बदलावों को करो और अपना अच्छा वर्जन बन के, अपना सही वर्जन बन के अपने जीवन में आगे बढ़ो।
अब कई लोगों को इस चीज़ की बहुत अच्छी समझ है, जो लोग इस अवेकनिंग असेंशन जर्नी में हैं उनको इस चीज़ की बहुत अच्छी समझ है कि ये जर्नी शुद्धिकरण की है, अपने ऊपर वर्क करना है और वो कर भी रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा और अगर उन्हें समझाया भी जाए तो वो समझाने वाले के साथ भी बहस करने लगते हैं। और वैसे तो ऐसे लोगों के साथ उलझना, इनके साथ बहस करना waste of time and waste of energy है। जो नहीं समझ रहे हैं उनके साथ अपना टाइम और एनर्जी नहीं वेस्ट करना है, नहीं उलझना है, नहीं आ रहा उन्हें समझ, नहीं है बुद्धि, नहीं है अक्ल तो ना आए। खैर, हम इतना सारा गंद मचा हुआ है सोशल मीडिया पे, इतने सारे उल्टे सीधे कंटेंट बनते हैं। मुझे भगवान ने पिछले चार पाँच साल पहले ये प्लेटफॉर्म दिया, यहाँ पर काम करने का एक मौका दिया, तो और मुझे हर चीज़ रिसीव हुई इस प्लेटफॉर्म से जुड़ने के बाद। तो जो मेरा अनुभव है या जो मैं ऑब्ज़र्व कर रही हूँ या जो चीज़ें मेरी ज़िंदगी में मुझे मदद कर रही हैं मेरी इस जर्नी में, वही सब कुछ मैं यहाँ पर शेयर करती हूँ ताकि आपको भी आपकी जर्नी में मदद हो सके। कई लोगों का बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहता है, कई लोगों के कमेंट्स पढ़ के मुझे समझ आता है कि they are so high vibrational and they are very sorted, बहुत क्लैरिटी है इनको। एंड you know ऐसे हाई वाइब्रेशनल लोगों के कमेंट्स पढ़ के या मुझे खुद भी बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि एक एक टाइम पीछे भी था तीन चार साल पहले जहाँ पर बहुत ही लो वाइब्रेशनल लोगों की एक भीड़ सी थी और जो वो कमेंट्स करते थे जिसमें कि वो रो रहे होते थे किसी के लिए, तड़प रहे होते थे या अजीब सी बातें वो लिख रहे होते थे। एंड you know उनको पढ़ के मेरी भी खुद की एनर्जी बड़ी डिस्टर्ब हो जाती थी। और जैसे कि मैं एक एम्पैथ हूँ, मुझे लोगों की एनर्जी रिसीव होती है, महसूस होती है, तो उस वक्त मेरा खुद का भी हाल बड़ा ख़राब हो गया था। लेकिन अब धीरे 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 मैंने देखा कि जैसे जैसे मैं असेंड कर रही हूँ, ग्रो कर रही हूँ, जो मुझसे जुड़े हुए लोग हैं उनमें भी बड़ा फ़िल्टर हुआ है। मतलब अब सिर्फ वो लोग रह गए हैं जिनके अंदर बड़ी क्लैरिटी है, जिनको मतलब पता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है। तो धीरे धीरे बड़ा ब्यूटीफुली चल रहा है सब कुछ। जैसे जैसे मैं वर्क अपने ऊपर करती जा रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि मेरी लाइफ में भी, मेरी ज़िंदगी में भी, निजी ज़िंदगी में भी और इवन सोशल मीडिया से भी सिर्फ वो लोग मेरी ज़िंदगी में बच गए हैं जो बहुत सॉर्टेड है, जिन्हें बड़ी माइंड क्लैरिटी है, जिन्हें पता है किस दिशा में आगे बढ़ना है। तो मुझे अच्छा लग रहा है कि इस जीवन में जब अचानक से ये अवेकनिंग हुई, ये जो असेंशन की जर्नी है, इसमें क्या टाइम था पीछे जहाँ मैं खुद उलझी हुई थी, जहाँ मैं खुद बहुत हाई इमोशनल स्टेट में थी और उस वक्त मैंने इतने सारे ऐसे हाई इमोशनल या ओवर इमोशनल लोगों को जो है अट्रैक्ट कर लिया अपनी लाइफ में। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे मैंने वर्क किया, मैंने देखा फ़िल्टर होता चला जा रहा है। जैसे जैसे मैं असेंड हो रही हूँ, वैसे वैसे सिर्फ जो है वही लोग बच रहे हैं जो जो लॉजिकल हैं, स्पिरिचुअल है, जिन्हें एक माइंड क्लैरिटी है, जो बैलेंस होकर लाइफ को जीना चाहते हैं, जो सॉर्टेड हैं, सिर्फ ऐसे ही लोग बच रहे हैं। और ऐसे लोगों के साथ काम करना भी बड़ा मज़ेदार है, क्योंकि उनकी अपनी एक समझ है, उनका अपना एक एक्सपीरियंस है, उनका अपना अनुभव है। जब आप ऐसे लोगों के साथ काम करते हो, वो आपके पास आते हैं कुछ काउंसलिंग के लिए या हीलिंग के लिए, कि तो उनकी बातें भी बड़ी समझदार होती हैं। लेकिन तीन चार साल पहले ऐसा हाल नहीं था। बहुत ही उलझे हुए, बहुत ही ओवर इमोशनल स्टेट वाले लोग आते थे और क्योंकि मैं एक एम्पैथ हूँ, मुझे बहुत इफ़ेक्ट पड़ता था उस एनर्जी का। लेकिन धीरे धीरे बहुत कुछ बदल गया है, बहुत कुछ। और इस पूरे चार पाँच सालों में मैंने बहुत कुछ सीखा और जो जो मैंने सीखा वही सब मैं इस चैनल पर यहाँ पर शेयर करती रहती हूँ, ताकि आपको भी आपकी जर्नी में मदद हो सके, आप भी आगे अपनी लाइफ में जो है बढ़ सके और पीसफुल तरीके से लाइफ को जो है जी सकें। तो कई चीज़ें तो मैंने यहाँ पर ऐसी शेयर की हैं जिसके लिए लोगों ने मुझे पर्सनल सेशंस लिए हैं, Counselling session लिए हैं, उन्होंने पे किया है उस चीज़ के लिए। तो वो सारी चीज़ें मैं इस प्लेटफॉर्म पे बिल्कुल जो है दिल खोल के अनकंडीशनल होके शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मुझे भी जो है ना थोड़ा फ्री फील करना है और मुझे लगता है कि मतलब मेरे पास कुछ ऐसा बड़ा हुआ है जो दूसरे की, दूसरे को मदद कर सकता है उसके जीवन में, तो मैं अपने पास ही रख के उसको क्या करूँ। एंड you know मैं जब भी आपके साथ कुछ शेयर करती हूँ, पता नहीं क्या होता है, फिर उसके आगे की जो चीज़ें होती हैं वो मुझे समझ आने लगती हैं। मतलब अब जैसे आज मैं आपके साथ जो भी शेयर कर रही हूँ, मुझे पता है कि अब कुछ दिनों बाद यूनिवर्स इसके आगे की कोई और चीज़ मुझे समझा देंगे। तो जो है आ, मुझे ऐसा ये भी यूनिवर्स की तरफ से एक ऐसी भी फीलिंग आती है कि ये सब तुम्हें दिया ही इसलिए जा रहा है या ये समझ तुम तक इसलिए पहुंचाई जा रही है, इसको बांटो और जितना तुम बांटोगी उतना हम और देंगे, जितना तुम अपने आप को खाली करोगी। एंड हर बार जब मैं आपके साथ कुछ इम्पोर्टेंट जिसने मुझे मदद किया है वो सब शेयर करती हूँ, मुझे एक तो फ्री डेफिनेटली फील होता है, बट जैसे ही मैं फ्री होती हूँ उसके कुछ दिनों बाद उसके ऊपर की कोई और बात मुझे समझ आ जाती है। मानो जैसे यूनिवर्स ने ऊपर से कुछ नया टपका दिया मेरे सिर के अंदर, कुछ नई समझ दे दी, कुछ और गुत्थियाँ जो उलझी हुई थी उनको सुलझा दिया। तो बट एक मतलब मैं सच बता रही हूँ, मुझे यूनिवर्स की तरफ से एक बड़ी ये चीज़ फील होती है कि जो हम तुम्हें पास कर रहे हैं, जो तुम्हें हम समझा रहे हैं, इसको बांटो, इसको बांटो, इसको बांटो और फिर इसके आगे की चीज़ हम तुम्हें देंगे। तो जो चीज़ लोग पेड सेशंस करके मेरे साथ बुक करके पूछने आते हैं, समझने आते हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। और ये जो extremist बिहेवियर वाली बात है, एक्सट्रीमिज्म के बारे में जो मैं बात कर रही हूँ कल से और आज भी, कि ये एक लेसन हमको लर्न करना है, ये लेसन बेसिकली है क्या? कि अति मचा रखी है, कुछ चीज़ों में बहुत ज़्यादा एनर्जी इन्वेस्ट कर रखी है और उसकी वजह से हमारी दूसरी जगहें जो है इफ़ेक्ट हो रही है। हो सकता है जिस चीज़ पर आप एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे हो उस चीज़ की वजह से आपको बहुत मान सम्मान, पैसा वगैरह मिल रहा हो, लेकिन आपकी जो दूसरी जगह इफ़ेक्ट हुई है जहाँ पर आपने अपना एनर्जी लगाया ही नहीं। हमारा हमारे खुद के प्रति भी कर्तव्य है, हमारा हमारे आसपास जो क्लोज कनेक्शन है, हमारा जो समाज है वहाँ के प्रति भी हमारा कर्तव्य है, लेकिन वहाँ जहाँ कहीं दूसरी जगह जो आपकी एनर्जी नहीं लग रही है उसका जो नुकसान है वो डेफिनेटली जीवन में देखने को मिलेगा। तो कई लोगों का हो सकता है कि किसी एक जगह पर कहीं पे मास्टरी है और कहीं पे वो कुछ भी नहीं है। और अब जितने भी लोग मेरे पास पिछले कुछ सालों में आए, मैंने नोटिस किया 65% लोग तो जो हैं, चाहे वो 20 के हैं, 30 के हैं, 40 के हैं, 50 के हैं, 60 के हैं, ज़्यादातर लोग तो डिज़ायर के लेवल पे स्टक है। 125 का जो एनर्जी लेवल है वो वहीं पे अटके हुए हैं। सेक्रल चक्र पे उनकी एनर्जी जो है अटकी हुई है। कुछ काम इच्छाएँ उनकी जो है सप्रेस्ड रह गई थी, कुछ रिलेशनशिप से रिलेटेड डिज़ायर्स उनकी अनफुलफिल्ड रह गई थी और वही चीज़ें जो है भयंकर होके सरफेस पर आके उनको जो है बेचैन कर रही हैं अलग अलग एज ग्रुप के लोगों को। तो वो परेशान हैं, ऑब्सेसिव हैं, डूबे हुए हैं प्यार में, उसी के बारे में सोचे जा रहे हैं, उसी में खोए हुए हैं, उसी की यादों में हैं, अकेले हैं, दीवाने हो रखे हैं, क्रेज़ी हो रखे हैं, पागल से हो रखे हैं उस पर्सन के लिए, सालों तक उसी पर्सन के बारे में सोचे जा रहे हैं। इतना ज़्यादा अपनी एनर्जी सोच सोच के उस पर्सन के ऊपर खर्च कर रखी है कि कहीं और कुछ एनर्जी लग ही नहीं पा रही है जितनी लगनी चाहिए, और इसलिए कहीं ग्रोथ भी नहीं हो रही है। ऐसे लोग ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं कर पा रहे होते जिनकी मतलब इस तरीके से एनर्जी कहीं फंसी हुई है। तो कई इनमें से कई ऐसे भी लोग हैं जिनका कुछ हुआ भी है, कुछ हुआ भी है, डिज़ायर फुलफिल हुई भी है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनका कुछ नहीं हुआ, जिनका कुछ नहीं हुआ। वो आज भी इंतज़ार में हैं, वो आज भी जो है इल्यूजन्स में हैं, कोई दुखी है, बीमार है, और ऑब्वियसली वो इच्छा उनकी पूरी नहीं हुई है, इसीलिए वो अटके हुए हैं। अगर वो इच्छा पूरी हो जाती तो फिर जो दूसरे गोल्स थे वो उनके ऊपर फोकस कर पाते। लेकिन आ, मैंने ये देखा कि जैसे बहुत सारे लोगों में मैं एक चीज़ नोटिस कर रही हूँ कि जैसे जिन लोगों का अपने रिलेशनशिप में, अपनी डिज़ायर में, जहाँ से भी उनको डिज़ायर थी, आ, किसी पर्सन की थी, किसी कनेक्शन, किसी रिलेशनशिप की बड़ी डिज़ायर थी, या फिर किसी पोजीशन की डिज़ायर थी, और वो बहुत दीवाने थे उस चीज़ के लिए, पागल थे, क्रेज़ी थे उस चीज़ के लिए, ऑब्सेसिव थे, वहीं उनको जो है रब दिखता था, वहीं उनको लगता था ये चीज़ मिल जाए तो बस सब कुछ हो जाएगा। लेकिन जिन जिन कईयों का जिनका नहीं हुआ कुछ कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल ऐसा लगा कि वहाँ से दरवाजे बिल्कुल बंद हो चुके हैं या बंद हो रहे हैं और वो चीज़, वो इस इस जो दरवाजे वहाँ से बंद हो रहे हैं, उस चीज़ को कई लोग जो है बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। उनको यकीन नहीं हो रहा था कि ऐसा कुछ उनके साथ हो रहा है। उनको लग रहा था कि उनका तो कुछ होगा, उनका तो कुछ होगा इस कनेक्शन में। अरे दस साल बीत गए, आठ साल बीत गए, हम तो सोच रहे हैं कि भगवान हमारा कुछ नहीं करेंगे इस चीज़ में। और जब उन्होंने देखा कि बिल्कुल ही डोर क्लोज होने लग गए, कोई जो भी उनकी धीरे धीरे जो भी उनकी डिज़ायर थी वो उनको हल्की हल्की ऐसा महसूस होने लगी कि ये नहीं पूरी हो सकती है। तो कई लोग जो है अब स्पिरिचुअल चीज़ों में आने लग गए, है ना? इसी थ्रू उनकी अवेकनिंग कराई गई है। तो जब वो फिर स्पिरिचुअल चीज़ों में आ गए तो मैंने एक चीज़ देखी, सब में तो नहीं, मैं तो नहीं हूँ ऐसी, लेकिन कई लोगों में मैंने ये चीज़ पाई और बहुत बुरी तरीके से ये चीज़ मैं देख रही हूँ कि जिससे वहाँ उनका उस पार्टनर के साथ कुछ नहीं हुआ या जिस पोजीशन पे पहुँचने की डिज़ायर थी वहाँ कुछ नहीं हुआ और उस चीज़ ने उनके दिमाग पर इतना बड़ा झटका दिया है, ट्रॉमा सा दिया है कि अब वो उनको कहीं शांति नहीं मिल रही थी तो वो अब स्पिरिचुअल चीज़ों में आ गए। अब वो मेडिटेशन कर रहे हैं, वो चक्रास कर रहे हैं, वो योगा कर रहे हैं। तो इस तरफ़ उनको शांति मिली, ये चीज़ उनको शांति दे रही थी, है ना? तो उनको मदद कर रही हैं ये स्पिरिचुअल चीज़ें हील होने में, बैलेंस होने में। लेकिन मैंने ये देखा कि हील और बैलेंस होने की बजाय वो जो उनका extremist बिहेवियर था पहले उस रिलेशनशिप में, उस जो भी उनकी डिज़ायर थी किसी पर्सन को या किसी पोजीशन को लेके, वो जो extremist टाइप का उनका बिहेवियर था, जहाँ उन्होंने बड़े साल खर्च करे हैं अपने ज़िंदगी के, अपना समय, एनर्जी सब बहुत ज़्यादा एक ही तरफ लगाई है, वही extremist टाइप का बिहेवियर, वही एक्सट्रीमिज्म वो यहाँ spiritual journey में भी लगाने लगते हैं कि यहाँ पर आने के बाद वो इतना ज़्यादा ये मेडिटेशन और हर चीज़ जो ये जो भी है spiritual journey में जो मदद कर सकती है, इतना ज़्यादा उन चीज़ों में होने लगते हैं और हर वक्त फिर एक ही गाना गाने लगते हैं कि हमें तो जो है ये हमारा अंतिम जन्म है, ये हमारा आखिरी जन्म है और जो है हम हमें तो मोक्ष चाहिए, हमें तो मोक्ष चाहिए, हमारा तो मोक्ष हो जाना है इस जीवन में। तो मतलब ऐसा लगता है कि पहले ये उस तरफ पागल हो रखे थे और अब ये इस तरफ क्रेज़ी हो रखे हैं। तो मतलब फिर डिफरेंस ही क्या रहा, फिर अंतर ही क्या रहा? पहले यही दीवानापन, पागलपन, इसी तरीके की ऑब्सेशन, क्रेजीनेस तुम अपने वहाँ पे जो थ्री डी टाइप की लाइफ थी वहाँ पर चला रहे थे, कर रहे थे और वही अजीबो गरीब चीज़ें, वही ऑब्सेसिव बिहेवियर अब तुम इस spiritual journey में भी लगा रहे हो। मतलब सब नहीं कर रहे, मैं भी नहीं हूँ, बल्कि मैं केतु असेंडेंट हूँ, फिर भी मेरा ये बिहेवियर नहीं है और केतु का बड़ा अच्छा मतलब अच्छी पोजीशन है मेरी कुंडली में, लेकिन उसके बाद भी ये हाल नहीं है मेरा। आ, लेकिन फिर भी मैं कई लोगों को देखती हूँ कि वो spiritual journey में भी इतने मतलब अजीब हो रखे हैं, इतने extremist हो रखे हैं। यहाँ पर भी उनका एक अजीब सा पागलपन चल रहा है कि जो है बस ये तो अब ये चीज़ उनके माइंड में भरी गई है या फिर जो चीज़ उनको मिली नहीं पिछले दिनों या जो भी हादसे हुए, जो भी डिसअपॉइंटमेंट हुई, उस चीज़ ने उनके दिमाग में ट्रॉमा दिया है कि वो जो है बस अब उनका ज़िंदगी से जैसे मानो एक मोह ख़त्म हो गया है कि अब उनको लग रहा है कि बस अब मोक्ष हो जाना चाहिए, बस मोक्ष हो जाना चाहिए। पर ये अपने आप में सुनने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है, मतलब थोड़ा एक मैडनेस टाइप का लग रहा है कि मतलब ये क्या, पहले तो तुम बिहेवियर वही कर रहे हो जो तुम थ्री डी में कर रहे थे, जो तुम्हारी थ्री डी में इतनी इच्छाएँ थी और वो पूरी नहीं हुई। वहाँ जो डिसअपॉइंटमेंट्स हुई, वहाँ जो उस चीज़ ने ना होने ने, वो जो तुम्हारा इच्छा थी वो जो नहीं हुई, उस चीज़ ने जो तुम्हारे माइंड को एक मिनी सदमा दिया है। ठीक है, अब तुम इस तरफ आए, स्पिरिचुअल चीज़ों में आए, अब स्पिरिचुअल चीज़ें तुम्हें हील बैलेंस होने में मदद कर रही हैं। लेकिन स्पिरिचुअल जो भी चीज़ें हैं, चाहे कोई स्पिरिचुअल ज्ञान सुनना है, चाहे कोई स्पिरिचुअल टूल्स हैं, चाहे बेसिक स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है, उसका भी अपना एक समय निर्धारित होना चाहिए। ये नहीं कि पूरे दिन भर जो है 24 घंटे में से जो है 20 घंटे स्पिरिचुअल चीज़ों में ही खोए हुए हैं। ये बहुत अतिवादिता है, ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा है ये चीज़। इस चीज़ ने तुम्हें मदद करी, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसी चीज़ में खो जाना है, इसी चीज़ में जो है आप क्रेज़ी होते रहना है, इसी चीज़ के लिए ऑब्सेसिव हो जाना है कि बस अब spiritual journey में आ गए, अब तो भाई मोक्ष हो जाना चाहिए। मतलब अभी आए तुम कुछ टाइम पहले इन सब चीज़ों में, उससे पहले तो तुम अब कहीं और ऑब्सेसिव हो रखे थे, कहीं और उलझे हुए थे, कहीं और मैडनेस चल रही थी, तो वहाँ पे जो है डिसअपॉइंटमेंट्स हुई, वहाँ पे जो है पूरा नहीं हुआ, अब इस तरफ तुम आ गए, अब इस तरफ भी वही चीज़ कर रहे हो, अब इस तरफ भी उसी तरीके की ऑब्सेशन चल रही है। पहले वहाँ चल रही थी ऑब्सेशन, वहाँ डिसअपॉइंटमेंट, अभी वही क्रेजीनेस अब यहाँ चल रहा है। कई लोगों को जो मैं देखती हूँ, सुनती हूँ, ऑब्जर्व करती हूँ, मैं देखती हूँ कि क्या क्या उखाड़ लिया इन्होंने, क्या कर लिया। वही स्पिरिचुअल मार्ग में आने से पहले भी ऐसे ही थे वो extremist टाइप के या ऐसे ही ऑब्सेसिव, और अब इस जर्नी में आ जाने के बाद वही अजीब तरीके की चीज़ें, वही पागलपन अब वो यहाँ पर कर रहे हैं। सी, अब तो जैसे वहाँ कुछ नहीं मिला ना, मिल सकता था अगर ये ऑब्सेशन और इतना extremist टाइप का बिहेवियर ना होता ना, तो वहाँ मिल सकता था, थ्री डी में भी मिल सकता था जो आप चाहते थे, लेकिन वहाँ नहीं मिला, कोई कल्याण नहीं हुआ। वैसे ही यहाँ पर भी नहीं होना है, वहाँ वैसे ही यहाँ पर भी spiritual journey में जो ये एक क्रेजीनेस चल रही है मोक्ष की, कि बस ये तो मेरा आखिरी जन्म है, इस जन्म में मेरा मोक्ष हो जाना है। मतलब वो संत संन्यासी गुरु सब बेचारे ऐसे ही बैठे हुए हैं। ये जो पहले कुछ टाइम पहले बड़े ऑब्सेसिव हो रखे थे, वहाँ इनका कुछ नहीं हुआ, इसलिए कुछ नहीं हुआ क्योंकि इनको अपनी ऑब्सेशन पे काम करना नहीं आया, अपनी गलत चीज़ों को रिलीज़ करना नहीं आया, अपने आप को बैलेंस स्टेट में करना नहीं आया, इसलिए वहाँ पर इनको कुछ मिला नहीं, पेशेंस ही नहीं था, सब्र ही नहीं था। फिर वहाँ से हार धक्के खा के धक्के खा के अपने नुकसान करा के अपने रिश्तों को तोड़ के ख़राब करके, जो समय साल एनर्जी ख़राब करके जो अब ये इधर की तरफ आए हैं, अब वही बिहेवियर इस तरफ भी है, वही एक्सट्रीमिज्म, वही ऑब्सेशन, वही चरमवादिता, वही अतिवादिता अब इधर भी है कि जो है बस बस मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो बस मोक्ष चाहिए, ये मेरा लास्ट जन्म है, ये मेरा आखिरी जन्म है। और उनको पागल बनाने वाले लोग भी खूब मिल जाते हैं, इन्हें लूटने वाले लोग भी खूब मिल जाते हैं, क्योंकि ये खुद ही लूटने के लिए तैयार है, खुद ही समझ नहीं है, अक्ल नहीं है, देख ही नहीं पा रहे कि भाई जो ऑब्सेशन, पागलपन, क्रेजीनेस मेरे अंदर पहले थी, जो सब्र मेरे अंदर नहीं था, वही मैं Spiritual journey में भी मचा रहा हूँ या मचा रही हूँ। भाई शांति क्यों नहीं है? क्यों नहीं है कि हर पल में ही ऐसा फील हो कि मुक्ति सी फील हो रही है, फ्री सा फील हो रहा है? क्यों मैं ऐसा जीवन नहीं जी पा रही हूँ? क्यों मुझे जो है ऐसा लग रहा है कि यहाँ से निकलूँ? क्यों यहाँ पर इतनी घुटन हो रही है? इस बात को क्वेश्चन क्यों नहीं कर पा रहे हैं वो खुद से? परमात्मा ने इतना सुंदर संसार बनाया है, हर पल में आनंद है, हर तरफ आनंद है, उस आनंद को ये फील क्यों नहीं पर, कर पा रहे हैं? परमात्मा की इस बनाई हुई इस दुनिया में ना कण कण में परमात्मा है, तो वो हर कण में परमात्मा को फील क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि वो ऑब्सेशन, ये एक्सट्रीमिज्म, ये सब इतनी भयानक चीज़ें उनके अंदर, जो सब्र नहीं है, ये सारी चीज़ें क्यों भरी हुई है ना, और इस चीज़ को वो देख भी नहीं पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं तो हटा भी नहीं पा रहे हैं, और जब तक हटाएंगे नहीं तब तक उनको इसी संसार में जो कण कण में परमात्मा की एनर्जी है, जो खुद परमात्मा कण कण में फैले हुए हैं, वो उन्हें महसूस ही नहीं हो रहा है। परमात्मा की बनाई हुई इस दुनिया में उन्हें परमात्मा ही महसूस नहीं हो रहे हैं, और उनको लग रहा है कि यहाँ से निकल के मोक्ष होके परमात्मा में वो मिल जाएंगे, उन्हें ईश्वर मिल जाएंगे, ये बूंद जो है सागर में फिर से मिल जाएगी और उनका मोक्ष हो जाएगा। इस धरती पे कण कण में तुम्हें कहीं परमात्मा नहीं दिखे, अपने आसपास जो भी लोग थे उनमें तुम्हें परमात्मा का अंश महसूस नहीं हुआ, न पति में, न पिता में, न माँ में, न बच्चे में, न गुरु में, कहीं तुम्हें उसका अंश महसूस नहीं हुआ, कहीं नहीं दिखे जिन्हें अपने आसपास वो ईश्वर परमात्मा का अंश उन्हें कहीं महसूस नहीं हुआ। वो लोग चाहते हैं कि वो पूरा का पूरा समा जाए, वो पूरा का पूरा जो है बिल्कुल उनका मोक्ष हो जाए। ऐसा पॉसिबल होगा ही नहीं। सभी रूपों में परमात्मा ही हमारे आसपास है, आपकी माँ के रूप में, आपके पिता के रूप में, आपके पार्टनर के रूप में, आपके बच्चे के रूप में, सब रूपों में ईश्वर ही आपके आसपास है। कई जगह आपकी बनती है, कई जगह आपकी बिल्कुल नहीं बनती है। जहाँ आपकी नहीं बनती है वहाँ आपका कर्मा है, वहाँ कुछ ऐसा है जो आपको सुलझाना है, और जब तक वो नहीं सुलझेगा आपको क्या लग रहा है कि हो जाएगा, ये बूंद सागर में मिल जाएगी? नहीं पॉसिबल है। जहाँ नहीं सुलझा है उसको सुलझाने के लिए फिर से जन्म लेना पड़ेगा।
सो इस तरीके के भ्रम में और भ्रम फैलाने वाले लोगों के बीच में ना रहें जो आपको ये सिखा रहे हैं कि इसी जन्म में जो है आपका मोक्ष हो जाना चाहिए। और कमाल की बात यह है कि ये जो साइकोटिक टाइप के लोग हैं, जो इस तरीके से पागल बना रहे हैं लोगों को कि हम आपका मोक्ष कराएँगे, हमसे जुड़े रहो, हमें पैसे देते रहो, हमारे साथ भीड़ बना के रखो भेड़ बकरियों की तरह, और हम आपका कल्याण कराएँगे, हमें, हम तुम्हें जो है ईश्वर से मिला देंगे। और ऐसे लोगों के पास मैंने देखा बहुत ज़्यादा लोग फंसे हुए हैं, लेकिन ये जो लोग बेचारे इनके साथ फंसे हुए हैं ना, ये ज़्यादातर वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बड़ी डिसअपॉइंटमेंट एक्सपीरियंस करी है, जो बड़े उनके ऊपर उनका कर्मा बड़ा हावी हुआ, उन कर्मों के चलते जो भी परेशानियाँ, चीज़ें, परेशानियाँ रही उस दौरान वो बड़े दुखी रहे और वो थक गए संसार में। इन सब चीज़ों में, इन डिसअपॉइंटमेंट्स में और उन दुखी लोगों का कई लोग जो है बड़ा फ़ायदा उठा रहे हैं, उनसे पैसे बना रहे हैं, उनके दिमाग को जो है, उनके दिमाग के साथ खेल रहे हैं। अरे उनको सिखाओ कि इसी संसार में सब कुछ है, इसी संसार में तुम सब कुछ महसूस कर सकते हो, उस ईश्वर को जिसमें तुम मिलना चाहते हो उसको भी तुम यहीं पर महसूस कर सकते हो। बस बस ये जो ज़िंदगी ने तुम्हें दुख दिए और ये जो ट्रॉमा अंदर बैठे हुए हैं ना मन के अंदर, इन ट्रॉमा को अपने अंदर से रिलीज़ करो। ये जो मिनी सदमे अंदर लगे हुए हैं ना, जिसकी वजह से बस अब ऐसा लग रहा है कि यहाँ कुछ नहीं है, बस मुझे यहाँ से निकलना है, निकलना है। तो इस ये जो अंदर ये सदमे हैं, ये छोटे-छोटे जो ज़िंदगी ने तुम्हें दुख दिए ना, उन सदमों को रिलीज़ करो अपने अंदर से और स्ट्रेस को रिलीज़ करो, फ्रेश तरीके से लाइफ को जीना शुरू करो। जो भी ऑब्सेशन है उनको हटाओ अपने अंदर से, जो भी एक्स वाई जेड नेगेटिविटीज़ है उनको रिलीज़ करो, बिल्कुल खाली हो जाओ और फिर देखो हर कण में वही ईश्वर जिसमें आप मिलना चाहते हो, उसी परमात्मा में जहाँ आप समाहित होना चाहते हो। ये बूंद जो सागर में मिलना चाहती है ना, वो सागर बिल्कुल अपने आसपास कण कण में महसूस होगा। पर इसको महसूस करने के लिए इसी संसार में पहले अपने अंदर के कूड़े को जो है निकालना पड़ेगा। इस थोड़ा सब्र रखना होगा, क्योंकि सब्र में रह के ही आप अपने ऊपर काम कर पाओगे। इस ऑब्सेशन की एनर्जी को, इस extremist बिहेवियर को ख़त्म करना होगा, हटाना होगा। और धीरे धीरे जब आप हल्के हो जाओगे ना, आप कहोगे कि यही है सब कुछ, यही है स्वर्ग, हर चीज़ में भगवान फील होंगे। तो ये एक और चीज़ थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। थोड़ा सा कुछ और बाकी है, हल्का सा, चलो किसी और दिन पार्ट थ्री में शेयर करूँगी, बट बस इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, God bless you all, bye bye.